हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी Love Life में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी Love Life को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टेन ऑफ कप्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से अगस्त स्टार्टिंग में बहुत एक प्यार मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई Partner के साथ ही you know आपको अपना फ्यूचर चाहिए। आप मैरिज, कमिटमेंट, लॉन्ग टर्म या फिर एंगेजमेंट अपने Partner के साथ चाहते हुए या सोचते हुए दिख रहे हैं और इसीलिए आप शायद चैरियट का कार्ड कहता है कि एक्शन इनिशिएटिव्स भी इस डायरेक्शन में ले रहे हैं, यानी कि आप क्या कर सकते हैं। देखिए अगर आप मेल हैं या फिर आजकल तो ये कॉन्सेप्ट है नहीं, अपनी तरफ से अगर प्रपोज करना है, अपनी तरफ से इस टॉपिक पे डिस्कशन करना है या फिर ये बात अपने Partner से करनी है, ये एक एक्शन इनिशिएटिव हो सकता है। और ये जो मेरे मन में आया मैंने आपको कहा, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रहेंगे। यहाँ पे चैरियट का कार्ड कहीं चीज़ों को आगे बढ़ाने की बात करता है, कहीं you know चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने की बात करता है, अपनी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करता है। और देखिए मन ही मन इन एंड आउट का कार्ड कहता है सिचुएशन ऐसी है, सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो पा रहे हैं चीज़ों को लेकर। और स्टॉकर का कार्ड कहता है शायद आप बहुत ज़्यादा अपने Partner को स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पे। और एंड अगस्त में यहाँ पर three of swords and flirting के कार्ड्स कहते हैं आप किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा या फिर काफ़ी हर्ट भी हो सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ अगस्त मंथ की रीडिंग है। और थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड सिर्फ और सिर्फ एंड अगस्त की एनर्जीज़ की बात करता है। अब देखिए इन हर्ट एनर्जीज़ के लिए, इन परेशानी के लिए, इस तकलीफ़ के लिए सब Aquarius के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन थ्री ऑफ सोर्ड्स के नीचे फ्लर्टिंग का कार्ड कहता है शायद you know आपके Partner का आपको कोई मैसेज आया और उन्होंने आपको कहा कि भाई वो इतने सीरियस नहीं हैं या फिर वो कमिटमेंट नहीं देना चाहते हैं। और हमने देखिए आपके लिए देखा भी, आप लॉन्ग टर्म अपने Partner के साथ चाह रहे हैं, आप मैरिज, शादी या फिर इसी तरीके की चीज़ अपने Partner के साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। और आपके Partner के लिए भी देखिए यहाँ पे फूल का कार्ड है जो कि बहुत ही क्लियरली कहता है कि आपके Partner कमिट नहीं करना चाह रहे हैं और अगर उन्होंने कमिट कर भी दिया तो उनके एक्शन से आपको एक सीरियसनेस नहीं नज़र आ रही है, आपको एक you know responsibility वो Relationship की ले रहे हैं या आपकी ले रहे हैं वो नहीं नज़र आ रहा है। बहुत एक इमेच्योर एनर्जीज उनकी तरफ से रह रही हैं, आपके Partner की बात कर रही हूँ मैं, उनकी तरफ से रह रही हैं, बहुत एक केयरलेस सी एनर्जीज हैं। और कहीं इसी चीज़ का एहसास आपको एंड अगस्त में हो सकता है जिसकी वजह से आप थोड़े से परेशान हो रहे हैं, या फिर कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आपने अपने Partner को किसी के साथ फ्लर्ट करते हुए पकड़ा या देखा, या देखिए फिर से कहूँगी कोई भी रीज़न हो सकता है इनमें से या इसी से रिलेटेड कोई और भी रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से आप परेशान हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं, हर्ट हो रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है विश ग्रांटेड, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आपके Partner के मन में आपके लिए काफ़ी प्यार है, मोहब्बत है। इनफैक्ट देखिए अगर डीपर लेवल पे आप जाकर देखें तो आप अपने Partner के लिए वो एक विश है, वो एक ख्वाहिश है जिसको वो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, यानी कि डीपर लेवल के लिए। और कभी-कभी ना ये खुद को भी इंसान को एहसास नहीं होता है। अगर बहुत फिर से मैं कहूँगी Partner की डीपर लेवल की एनर्जीज देखें तो उनको ऐसा लगता है कि भाई आपको वो हर हाल में हासिल करना चाहते हैं। एक्चुअली हासिल is not the right word, मतलब आपको वो अपनी लाइफ में चाहते हैं, आप उनके लिए वो एक ख्वाहिश है, वो एक विश है जिसको वो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, लेकिन किसी भी रीज़न की वजह से काफ़ी कंफ्यूज हैं। यहाँ पे द मून का कार्ड अगेन कंफ्यूजन की बात करता है, कहीं फियर्स की बात करता है, हो सकता है उनके कुछ फियर्स हैं और इसके लिए हो सकता है बहुत एक जस्टिफाइड उनके रीजंस भी हैं, क्योंकि देखिए अगर हमें किसी चीज़ को लेकर फियर है तो फिर कोई ना कोई तो उसका रीज़न होता है, हमारा पास्ट एक्सपीरियंस Relationship को लेकर ठीक ना रहा हो। और यहाँ पे देखिए एफ्रेड ऑफ लव का भी कार्ड है, यानी कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक प्यार से डर रहे हैं। प्यार से डरने का मतलब कमिटमेंट से डर रहे हैं, कहीं you know शादी से डर रहे हैं, कहीं लॉन्ग टर्म से डर रहे हैं, और ये आप दोनों में से किसी की एनर्जीज हो सकती है, लेकिन Partner की ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि Partner के लिए मून का कार्ड है, Partner के लिए फूल का कार्ड है, Partner के लिए यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है। तो आपके Partner कहीं प्यार से डरते हुए, कमिटमेंट से डरते हुए, कहीं प्यार की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने से डरते हुए ज़्यादा दिख रहे हैं। और आपके लिए यहाँ पे टेन ऑफ कप्स का कार्ड बहुत क्लियरली कहता है कि आप बहुत क्लियर हैं कि आपको अपने Partner के साथ लॉन्ग टर्म चाहिए, शादी चाहिए या फिर लिव इन चाहिए या you know हमेशा के लिए उनका साथ चाहिए।
तो फिर से आपके Partner की एनर्जीज देखें, बहुत एक फियर है, बहुत एक कंफ्यूजन है और मन ही मन आपको अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट भी करना चाहते हैं। और यहाँ पे ब्लॉक यू का कार्ड कहता है कि कहीं you know उन्होंने प्यार के लिए अपने आप को ब्लॉक करा हुआ है। और फिर से मैं कहूँगी यहाँ पे पास्ट एक्सपीरियंसेस बहुत बड़ा एक रोल प्ले करते हैं। अगर हमारा पास्ट एक्सपीरियंस किसी भी चीज़ को लेकर ठीक नहीं है तो एक मन में डर होता है और कहीं फिर हम अपने आप को ना उस चीज़ के लिए ब्लॉक कर देते हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आपको सोशल मीडिया पे ब्लॉक कर रहे हैं या फिर एक you know block उनकी तरफ से आप महसूस कर सकते हैं, यानी कि खुल के बात नहीं कर रहे हैं। और कितनी बारी you know जब मैं लव रीडिंग्स करती हूँ तो <clears throat> मेरे को क्लाइंट्स इस चीज़ को कंफर्म करते हैं कि मैम उनकी एनर्जी से लगता है वो हमें प्यार करते हैं, लेकिन you know बहुत एक कंफ्यूजन वाला रिप्लाई देंगे या फिर कमिटमेंट नहीं देंगे, लेकिन पता लग रहा है कि दिल में बहुत प्यार है। तो ऐसा सा एक आपके Partner के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड उनकी एनर्जीज़ हैं, जहाँ पे वो फोकस ही नहीं कर पा रहे हैं कि आखिर उनको क्या चाहिए। डीपर लेवल के लिए मोटिवेटिंग का कार्ड कहता है ऐसा नहीं है कि वो कोशिश नहीं कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि वो ट्राई नहीं कर रहे हैं, वो अपने आप को फोकस करने के लिए, वो अपने आप को इस Relationship में कमिटमेंट देने के लिए या फिर इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए बहुत ट्राई कर रहे हैं। अपने आप को कहते भी होंगे नहीं नहीं देखो you know आप कितने अच्छे हैं, आपके अंदर की जो अच्छी क्वालिटीज़ हैं उन पे फोकस भी करते होंगे, उनके बारे में भी सोचते होंगे, लेकिन फिर भी एक you know distracted C again मैं कहूँगी उनकी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पर वो डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, चॉइस नहीं कर पा रहे हैं, कहीं बहुत कंफ्यूज वो रहते हुए दिख रहे हैं। और अगस्त मंथ में हम देखें तो यहाँ पर सबसे पहला कार्ड है नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत एक थकावट महसूस कर रहे हैं। अगेन देखिए ये कार्ड भी फियर की बात करता है, इनसिक्योरिटी की बात करता है। लेट नाइट स्क्रॉलिंग का कार्ड कहता है शायद आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को रात को अच्छे से नींद नहीं आ रही है, रात को सोशल मीडिया पे एक्टिव होकर Partner को ज़्यादा स्टॉक कर रहे हैं, Partner को ज़्यादा देख रहे हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने अभी आपको बताया अफ्रेड ऑफ लव का कार्ड है, तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक प्यार से डर रहे हैं, कमिटमेंट से डर रहे हैं। और हमने बहुत क्लियरली देखा कि आपके Partner के कार्ड ज़्यादा इस चीज़ को कंफर्म कर रहे हैं, यानी कि वो ज़्यादा डरते हुए दिख रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए डेथ रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करना तो चाह रहे हैं, नए सिरे से चीज़ों को शुरू तो करना चाह रहे हैं, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। और यहाँ पे फॉल्सहुड का कार्ड कहता है शायद उतनी ट्रांसपेरेंसी आप दोनों के बीच में नहीं है, शायद क्लियरली अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस, अपने डर को दूसरे इंसान से नहीं एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, या फिर पास्ट में आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक के साथ Relationship में काफ़ी गलत हुआ, काफ़ी धोखा हुआ और एक्सपीरियंस बहुत बुरा रहा, जिसकी वजह से ट्रस्ट इश्यूज हैं, ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है आप लोग एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, बात कर रहे हैं और बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट एक दूसरे के लिए महसूस कर रहे हैं, लेकिन कहीं एक कमिटमेंट नहीं हो पा रही है, कहीं बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं। और फिर से कहूँगी ये आपके Partner की एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पर इसी की वजह से एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्जाइटी रह रही है, या फिर से मैं कहूँगी कि एक केयरलेसनेस है, बहुत इमेच्योर एनर्जीज हैं, कहीं कमिटमेंट, कहीं you know एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके Partner नहीं इस Relationship की एंड अगस्त में भी लेते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।